हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल इंजीनियरिंग Study पर। आज हम फ्रेंड्स इंस्ट्रूमेंट इंजीनियरिंग के question and answer part two देखेंगे। पार्ट वन हम पहले ही देख चुके हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगा और आई बटन पर भी उसको प्रोवाइड कर दूँगा। तो चलिए देखते हैं instrument engineering question and answer part two. और तो जो फ्रेंड्स नए नए व्यूअर्स हैं वो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। आइए देखते हैं पार्ट टू। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं फ्रेंड्स। पहला क्वेश्चन लेने से मैं पहले बताना चाहता हूं आपको कि आप इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आपको इंटरव्यू के लिए अच्छे से प्रिपेयर करना है तो इस वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए देखें। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, what are active and passive components in instrumentation. मतलब instrumentation में एक्टिव और पैसिव कंपोनेंट्स क्या होते हैं। तो इसका सॉल्यूशन देखते हैं हम, वन बाई वन इसको देखेंगे कि एक्टिव कंपोनेंट्स क्या होते हैं और पैसिव कंपोनेंट्स क्या होते हैं। तो पहले देखते हैं एक्टिव कंपोनेंट्स क्या होते हैं। तो active components, as we know that the components और devices which require an external source for their operation are known as active components. मतलब वो कंपोनेंट्स और डिवाइसेस या वो कंपोनेंट्स या डिवाइसेस जिनको उनके ऑपरेशन के लिए एक्सटर्नल सोर्स की ज़रूरत होती है वो कहलाते हैं आपके एक्टिव कंपोनेंट्स। अब एक्टिव कंपोनेंट्स के हम एग्जांपल्स देखते हैं, क्या-क्या एग्जांपल्स इसके हो सकते हैं। जैसा कि ट्रांसमीटर हो गया, ट्रांसमीटर में अब कोई भी ट्रांसमीटर हो गया, जैसे प्रेशर ट्रांसमीटर हो गया, डिफरेंशियल प्रेशर ट्रांसमीटर हो गया या फ्लो ट्रांसमीटर हो गया, कंट्रोल वाल्व हो गया। कंट्रोल वाल्व को भी एक्सटर्नल सोर्स की ज़रूरत पड़ती है उनके ऑपरेशन के लिए। इंडिकेटर्स हो गए, पीआईडी कंट्रोलर हो गया, तो ये सब आपके एग्जाम्पल हो गए एक्टिव कंपोनेंट्स के। अब हम देखते हैं नेक्स्ट कि पैसिव कंपोनेंट्स क्या होते हैं। पैसिव कंपोनेंट्स जैसे एक्टिव कंपोनेंट्स थे कि उनके ऑपरेशन के लिए हमें एक्सटर्नल सोर्स की ज़रूरत पड़ती थी, लेकिन इनके ऑपरेशन के लिए हमें एक्सटर्नल सोर्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। मतलब वे कंपोनेंट्स या डिवाइसेज जिनके ऑपरेशन के लिए हमें एक्सटर्नल सोर्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती है वे कहलाते हैं आपके पैसिव कंपोनेंट्स। जैसे कि रेजिस्टेंस टेम्परेचर डिटेक्टर। अब क्या है कि आरटीडी हम लगा देते हैं कहीं पर भी तो वो अपना आउटपुट दे देती है, उसमें टेम्परेचर आया और उसने अपना रेजिस्टेंस के फॉर्म में आउटपुट दे दिया। हमें किसी भी सोर्स से उसको सप्लाई देने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ी। अब जैसे ट्रांसमीटर है, ट्रांसमीटर को पहले सप्लाई दी जाती है, उसको ऑन करते हैं तो वो सप्लाई तब वो काम करना शुरू करता है। लेकिन आरटीडी हो गई, थर्मोकपल हो गया, प्रेशर गेज हो गया, टेम्परेचर गेज हो गया, ये सब कम, ये सब इक्विपमेंट या ये सब कंपोनेंट्स क्या होते हैं, इनको हमें सप्लाई देने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़। फ्रेंड्स, अब हम अपना दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा है कि different types of pneumatic control valve क्या-क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इंटरव्यू की अच्छी तैयारी करनी है तो इस वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए देखें। तो आइए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। तो इसका सॉल्यूशन है कि different types of pneumatic control valves are as following. तो सबसे पहले हम क्या इसमें देखेंगे कि क्या-क्या होते हैं। तो पहला होता है इसमें ग्लोब वाल्व। तो ग्लोब वाल्व क्या होता है? ग्लोब वाल्व सबसे ज़्यादा यूज्ड जो है इंडस्ट्रीज़ में किया जाता है। जो ग्लोब वाल्व होता है, globe valves are mostly used in industries. तो उसका रीज़न क्या होता है, क्यों होता है मोस्टली यूज्ड इंडस्ट्रीज़ में? क्योंकि जो ग्लोब वाल्व है उसको हम हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पर यूज कर सकते हैं। जो ग्लोब वाल्व का यूज है हम हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पर कर सकते हैं। तो ग्लोब वाल्व कुछ इस तरह का होता है, आपने देखा भी होगा, इंडस्ट्री में लगा हुआ होगा जहाँ पर भी आप वर्क करते हैं। अब हम आगे देखते हैं बटरफ्लाई वाल्व। बटरफ्लाई वाल्व क्या होता है, सबसे पहले तो इसे देख लेते हैं कि बटरफ्लाई वाल्व क्यों कहते हैं। वाल्व का मतलब ओपन क्लोज होने वाला और बटरफ्लाई का मतलब इसमें ये जो होता है, ये ये जो हिस्सा कहलाता है इसका बटरफ्लाई कहलाता है। ये ऑपरेट करता है, इसको ऑपरेट करने पर वाल्व ओपन या क्लोज होता है। एयर सप्लाई यहाँ से और यहाँ से दी जाती है, एक जगह सप्लाई देने पर ओपन होगा, दूसरी जगह सप्लाई देने पर ये वाल्व क्लोज हो जाता है। तो चलिए अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट वाल्व क्या है। अभी तक हमने क्या पढ़ा, ग्लोब वाल्व और बटरफ्लाई वाल्व। ग्लोब वाल्व क्या होते हैं, मोस्टली यूज्ड होते हैं इंडस्ट्रीज में क्योंकि उनको हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर पर यूज किया जा सकता है। अगला देखते हैं, अगला बॉल वाल्व होता है। बॉल वाल्व कुछ इस तरह का होता है। ये तो देखो आपको मैनुअल हैंडल वाला वाल्व दिखाया गया है, लेकिन इसी पर अगर हम न्यूमेटिक एक्चुएटर लगा देते हैं तो ये न्यूमेटिक बॉल वाल्व बन जाता है। न्यूमेटिक एक्चुएटर का क्या मतलब होता है? न्यूमेटिक का मतलब क्या होता है, कोई भी सिस्टम जो एयर से वर्क करता है, जो एयर से चलता है। और एक्चुएटर का मतलब किसी को चलाने वाला, मतलब एयर गई इसमें और इसने बॉल वाल्व को चलाया तो ये बॉल वाल्व न्यूमेटिक एक्चुएटर हो गया। अब क्या है, देखो बॉल वाल्व में इस तरह की बॉल होती है। अब ये ओपन पोजीशन में आपको दिखाया गया है, जब ये ओपन होता है तो ये बॉल खुल जाती है और ये हमारा फ्लो किसी भी, किसी भी लिक्विड का फ्लो इससे पास हो जाता है, इस वे से लिक्विड का फ्लो पास हो जाता है। तो अब इसी तरह से न्यूमेटिक वाल्व वर्क करता है, जब एयर देने पर ये ऑपरेट होता है, ये खुल जाता है, इस तरह की बॉल इसमें खुल जाती है तो हमें इसमें कोई भी लिक्विड पास कर जाता है।
अब इस तरह के वाल्व भी जो हैं दो कैटेगरीज में बांटे जा सकते हैं। तो अभी तक हमने क्या देखा, ग्लोब वाल्व, बॉल वाल्व और बटरफ्लाई वाल्व। ग्लोब वाल्व जो है हाई प्रेशर और टेम्परेचर पर यूज किया जा सकता है, इसलिए ग्लोब वाल्व का ज़्यादा यूज करते हैं इंडस्ट्रीज में। लेकिन बॉल वाल्व और बटरफ्लाई वाल्व को हम हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर पर नहीं यूज कर पाते हैं। तो ये जो वाल्व हैं ये भी दो कैटेगरीज में बांटे गए हैं, on off valve. On off valve का क्या मतलब होता है, जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है, ऑन होना और ऑफ होना। जो इस तरह का वाल्व है जैसे आपको दिखाया गया है, इसमें क्या है, एयर देने पर ये वाल्व ऑन होगा, ओपन होगा, और ये दूसरे पोर्ट पर एयर देने पर ये वाल्व ऑफ हो जाएगा, मतलब कि क्लोज हो जाएगा। और इसकी पोजीशन का पता यहाँ से कहाँ से चलेगा, ये यहाँ पर रहता है, इसमें इसका पोजीशन बताता रहता है कि ये ओपन है, ये क्लोज है। अगर ये वाल्व ओपन होगा तो इसमें ओपन लिख कर आ जाता है, अगर ये क्लोज होगा तो इसमें क्लोज लिख कर आ जाता है। तो इससे आपको पोजीशन का पता चल सकता है कि ओपन है कि ये क्लोज है। तो ये वाल्व या तो फुली ओपन होते हैं या ये फुली क्लोज्ड होते हैं। अगला हम देखते हैं, अगला होता है continuous opening valve. Continuous opening valve को ऑपरेट करने के लिए हमें आई टू पी कन्वर्टर का यूज करते हैं। आई टू पी कन्वर्टर हमने लास्ट वीडियो में देखा था, तो आई टू पी कन्वर्टर का लिंक भी मैं आपको आई बटन पर दे दूंगा। तो आई टू पी कन्वर्टर क्या होता है आप वहाँ से अच्छे से समझ सकते हैं। तो ये वाल्व जो होते हैं ऑपरेट होते हैं आई टू पी कन्वर्टर के द्वारा एंड न्यूमेटिक पोजिशनर के द्वारा। आई टू पी कन्वर्टर होगा, न्यूमेटिक पोजिशनर होगा या इलेक्ट्रोन्यूमेटिक पोजिशनर होगा, ठीक है, उनके द्वारा ये ऑपरेट होंगे। ये वाले वाल्व जो होते हैं ये परसेंटेज में ओपन होते हैं। परसेंटेज में ओपन किस तरह से होंगे, जैसे दस परसेंट हो गया, बीस परसेंट हो गया, पचास परसेंट हो गया, जितनी हमें रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से वाल्व ओपन होते हैं और क्लोज होते हैं। तो कंटिन्यूस ओपनिंग वाल्व भी हमारे दो कैटेगरी में बांटे गए हैं। आइए देखते हैं कौन कौन सी ये दो कैटेगरीज हैं, air to open and air to close. अब ये air to open, air to close, इसमें ग्लोब वाल्व के बारे में हमने बताया है आपको। तो ये होता है मेन इसका डायफ्राम। तो डायफ्राम पर हम एयर देंगे, मतलब डायफ्राम पर जब एयर पड़ेगी तो वाल्व ओपन हो रहा है या क्लोज हो रहा है, ये उस हिसाब से होता है air to open and air to close. ये राइट हैंड साइड में आपका एयर टू ओपन दिखाया गया है, लेफ्ट हैंड साइड में आपका एयर टू क्लोज दिखाया गया है। अब एयर टू क्लोज में क्या है, ऊपर से एयर आती है, ये हमेशा ध्यान रखने वाली बात है, आपसे इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है अभी एयर टू ओपन और एयर टू क्लोज को आप कैसे पहचानोगे, तो ऊपर से एयर आएगी तो एयर टू क्लोज हो गया, और नीचे से अगर एयर लगेगी तो एयर टू ओपन हो गया। तो यहाँ पे दिखाया गया है spindle movement with increase in air pressure, मतलब जैसे जैसे हम एयर प्रेशर में इंक्रीज करेंगे, ऊपर हमने एयर दी, जैसे जैसे एयर प्रेशर इंक्रीज होगा, एयर प्रेशर कब इंक्रीज होगा, जब हमारा सिग्नल बढ़ेगा उस वाल्व को ऑपरेट कराने के लिए। अब जैसे जैसे एयर प्रेशर इंक्रीज करेगा स्पेंडल नीचे को मूव करेगा, जब स्पेंडल नीचे को मूव करेगा तो क्या होगा, वाल्व क्लोज होगा। तो नॉर्मल पोजीशन में ये वाल्व क्या कहलाता है, नॉर्मली ओपन वाल्व, मतलब नॉर्मली ओपन रहता है वाल्व। दूसरा वाल्व क्या है, स्पेंडल मूवमेंट ऊपर को होगा, एयर पोजीशन जब एयर प्रेशर इंक्रीज होगा तो स्पेंडल मूवमेंट अप डायरेक्शन में होगा, अपवर्ड डायरेक्शन में। तो स्पेंडल मूवमेंट जब ऊपर को होगा तो वाल्व एयर देने पर खुल जाएगा। और एयर प्रेशर कब इंक्रीज होगा? एयर प्रेशर इंक्रीज होगा जब हम जैसे जैसे उसकी कंट्रोल वाल्व की ओपनिंग बढ़ाएँगे, जैसे जैसे हम कमांड देंगे P L C D C S या पी I D controller से। चलिए इसको आगे देखते हैं। एयर टू ओपन वाल्व और नॉर्मली क्लोज वाल्व, ये होता है आपका, मतलब वो हमने पीछे भी देखा था कि as the name suggest these control valves are opened on apply air and in the absence of air these valves remain closed. तो ये एयर की एब्सेंस में क्या रहेंगे? बंद रहेंगे। देखो यहाँ पे डायफ्राम में नीचे से एयर दी गई है, ये डायफ्राम है यहाँ पर ब्लू ब्लू में, यहाँ पे इस जगह ये पेच, यहाँ पे ये स्क्रू नट्स के द्वारा ये कट कसा हुआ होता है यहाँ से, तो ये आप जब एयर देते हैं तो ये ओपन हो जाता है वाल्व। ठीक है, अब हम देखते हैं air to close valve. Air to close valve, air देने पर ये वाल्व क्लोज होते हैं, नॉर्मली ओपन रहते हैं, इनको हम नॉर्मली ओपन वाल्व भी कहते हैं। तो एयर टू क्लोज वाल्व है, अभी हमने पहले भी बताया था, जब एयर सप्लाई ऊपर लगी हुई होगी, ये एयर टू क्लोज वाल्व जिसमें ट्यूब ऊपर से लग रही है एयर टू क्लोज, जिसमें ट्यूब नीचे से लग रही है एयर टू ओपन, मतलब हवा देने पर ये क्या होगा, नीचे को जाएगा तो बंद हो जाएगा, तो एयर टू क्लोज हो गया। हवा देने पर ये वाल्व ऊपर को जाएगा तो मतलब खुल गया। सीधा सा फंडा है, समझ में आ जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, what is the role of an IP converter. IP converter का जो रोल है और जो न्यूमेटिक पोजिशनर का रोल है कंट्रोल वाल्व की ओपनिंग में, वो क्या है? आईपी कन्वर्टर हम और न्यूमेटिक पोजिशनर को लगाते ही क्यों हैं कंट्रोल वाल्व के लिए? तो उसका आंसर अब हम देखते हैं। आई टू पी कन्वर्टर जो होता है और जो न्यूमेटिक पोजिशनर होता है बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है न्यूमेटिक कंट्रोल वाल्व को ओपन करने के लिए, ऑपरेट करने के लिए। आईपी कन्वर्टर जैसा कि हम पीछे भी देख चुके हैं, तो आईपी कन्वर्टर ये इस तरह का होता है। आपको लास्ट वीडियो में पता चल जाएगा कि आईपी कन्वर्टर क्या है, कैसे वर्क करता है, उसका आउटपुट क्या है, किस इनपुट पर ये क्या आउटपुट देगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब क्या होता है देखो, आई टू पी कन्वर्टर क्या होता है, करंट टू प्रेशर कन्वर्टर होता है। करंट सिग्नल को लेता है, मतलब four to twenty milli ampere signal को लेता है और ये न्यूमेटिक सिग्नल में बदल देता है। अब ये वाला जो न्यूमेटिक सिग्नल होता है वो दिया जाता है पोजिशनर को, और वो पोजिशनर किसकी तरह वर्क करता है, एक्चुएटर की वर्क तरह वर्क करता है कंट्रोल वाल्व को ओपन कराने के लिए, कंट्रोल वाल्व को खोलने के लिए या कंट्रोल वाल्व को ऑपरेट कराने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, एक्चुएटर क्या होता है कि उसको चलाने वाला, मतलब उसको चलाने वाला कौन हो गया, न्यूमेटिक पोजिशनर। अब देखते हैं आगे, for controlling pneumatic control valves and electropneumatic positioner is also used. कहीं कहीं तो आईपी और न्यूमेटिक पोजिशनर यूज होगा, कहीं कहीं क्या होता है कि हम आईपी और न्यूमेटिक पोजिशनर को मिलाकर एक इलेक्ट्रोन्यूमेटिक पोजिशनर बना लेते हैं, वो भी आपका कंट्रोल वाल्व को ऑपरेट कराने के लिए यूज किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला अगला हमारा आज का चौथा क्वेश्चन है कि टेम्परेचर सिग्नल को हम फील्ड से पीएलसी, डीसीएस या कंट्रोलर को कैसे ट्रांसमिट करते हैं। भाई टेम्परेचर सिग्नल को कैसे ट्रांसमिट किया जाता है, क्या क्या वेज होते हैं, तो उसका देखते हैं आंसर। जो टेम्परेचर सिग्नल होता है वो रेजिस्टेंस टेम्परेचर डिटेक्टर मतलब आरटीडी या थर्मोकपल से आता है और ये सिग्नल जो है ट्रांसमिट किया जा सकता है किसी भी कंट्रोल डिवाइस को दो तरह से। दो तरह से हम इसको ट्रांसमिट कर सकते हैं। पहला वे क्या है? पहला वे है डायरेक्ट। डायरेक्ट का मतलब क्या है जी कि हमने रेजिस्टेंस टेम्परेचर डिटेक्टर और थर्मोकपल्स को डायरेक्टली कनेक्ट कर दिया, जैसे पीएलसी हो गई, डीसीएस हो गया या कंट्रोलर हो गया, उससे डायरेक्टली हमने इसको कनेक्ट कर दिया। दूसरा वे क्या है? दूसरा वे है भाई यूजिंग टेम्परेचर ट्रांसमीटर्स, मतलब टेम्परेचर ट्रांसमीटर का हमने यूज किया और हमने उस सिग्नल को ट्रांसमिट किया। टेम्परेचर ट्रांसमीटर क्या होता है? टेम्परेचर ट्रांसमीटर जो आरटीडी और थर्मोकपल का सिग्नल आता है उसको पहले four to twenty milli ampere signal में बदलता है और फिर पीएलसी, डीसीएस या कंट्रोलर को भेज देता है। अकॉर्डिंगली हम कोई भी रेंज सेट कर देते हैं उसमें कि जी ये जीरो टू थ्री हंड्रेड रहेगा या जितने भी हमें रिक्वायरमेंट है, तो उसके अकॉर्डिंग ये टेम्परेचर ट्रांसमीटर हमारा सिग्नल को कन्वर्ट कर देता है। तो by using the temperature transmitter, resistance temperature detector signal and thermocouple signal are converted into a 4 to 20 milliampere signal and these signals are transmitted to the control devices. Control devices कौन सी होती हैं आपकी? पीएलसी हो गई, डीसीएस हो गया, पीआईडी कंट्रोलर हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगले आगे देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है कि फ्लो ओरिफिस क्या होती है, यूज क्या होता है फ्लो ओरिफिस का। तो देखते हैं जो फ्लो ओरिफिस होती है वो क्या करती है। फ्लो ओरिफिस प्लेट या फ्लो ओरिफिस प्लेट बोलते हैं, फ्लो ओरिफिस बोलते हैं। The flow orifice plate is used for the flow transmitter. Flow transmitter के लिए इसको हम यूज करते हैं। The flow orifice plate is used to provide the differential pressure to calculate the flow of the pressure line. अब देखो फ्लो ट्रांसमीटर में जो डिफरेंशियल प्रेशर, जो डिफरेंशियल प्रेशर होता है वो किसके द्वारा प्रोवाइड किया जाता है? फ्लो ओरिफिस के द्वारा। कभी-कभी आपसे पूछ लिया जाता है, बहुत इंटरव्यू में पूछा जाता है, अभी आपने देखा होगा फ्लो ट्रांसमीटर में एक फ्लो ओरिफिस लगी रहती है, उसका क्या यूज होता है। तो फ्लो ओरिफिस प्लेट का यूज होता है डिफरेंशियल प्रेशर प्रोवाइड करना। डिफरेंशियल प्रेशर से क्या होगा, हम फ्लो कैलकुलेट कर सकते हैं कि प्रोसेस लाइन में हमारा कितना फ्लो चल रहा है। डिफरेंशियल प्रेशर अगर हमें मिल जाएगा तब फिर तो different types of flow orifice plates जो होती हैं वो नीचे दी गई हैं, कॉन्सेंट्रिक, सेगमेंटल, एसेंट्रिक और क्वाड्रेंटेज। तो ये इनका फिगर है। ये कॉन्सेंट्रिक होती है, ये सेगमेंटल होती है, ये एसेंट्रिक होती है और ये क्वाड्रेंटेज होती है। तो उम्मीद है कि फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.